हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी लोग? I hope यार आप सब अच्छे होंगे। तो गाइस यार आज की इस वाली वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप craftsman के अंदर Multiplayer खेल सकते हो, क्योंकि गाइस यार हमारी craftsman की Multiplayer वीडियो के कमेंट सेक्शन में हद से ज़्यादा कमेंट्स आ रहे थे कि यार आपने craftsman के अंदर Multiplayer कैसे खेला। तो गाइस यार वीडियो को एंड तक जरूर देखना, और हाँ यार अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, साथ में यार वो जो बेल आइकन है उसको भी ऑन कर देना। तो एनीवेज गाइस यार वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ओके गाइस यार हो सकता है कि यार आप सोच रहे होगे कि यार ये वाला जो करेक्टर है ये मूव क्यों नहीं कर रहा, तो मैं आपको बता दूं इन दोनों ही करेक्टर को यार मैं कंट्रोल कर रहा हूं। तो एनीवेज गाइस यार अब सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि यार जो आपका नेटवर्क कनेक्शन है ना वो अच्छा होना चाहिए, और जिस फोन से आप होस्ट कर रहे हो ना उसका जो नेटवर्क है वो वाईफाई से कनेक्ट होना चाहिए। तो एनीवेज गाइस यार अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से आप craftsman में Multiplayer खेल सकते हो। तो सबसे पहले गाइस हम यहाँ से क्विट टू टाइटल कर देते हैं। तो यहाँ चलते हैं बैक में, एंड जैसा कि गाइस आप देख सकते हो मैंने क्विट टू टाइटल कर दिया। अब सबसे पहले आपको प्ले पर क्लिक करना है एंड आप कोई सा भी वर्ल्ड क्रिएट कर सकते हो। तो सबसे पहले हम एक न्यू वर्ल्ड क्रिएट करते हैं एंड जो इसका नाम है हम कुछ भी रख देते हैं, मतलब रैंडम सा। तो सबसे पहले एक काम करते हैं, इसका भाई नाम वर्ल्ड ही रख देते हैं। तो ओके गाइस जैसा कि आप सभी देख सकते हो मैंने इसका नेम लिख दिया एंड जैसा कि आप देख सकते हो जो हमारा वर्ल्ड है वो क्रिएट हो रहा है। अब जैसा कि गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा जो पार्टनर है वो नहीं है। अब आपको अपने पार्टनर की जो फ़ोन है वो लेना है एंड उसके ऊपर आपको गाइस यार कुछ इस तरीके की डिस्प्ले दिख रही होगी। तो आपको ये जो Beast Martian वाला वर्ल्ड दिख रहा है ना, ये है हमारा वाला वर्ल्ड। अब मैं आपको पहले बता दूं कि आपके वाले फ़ोन में Beast Martian नहीं दिखेगा। अब मेरे करेक्टर का नाम Beast Martian है इसलिए ये वाला वर्ल्ड Beast Martian से दिख रहा है। और अगर आपका करेक्टर कुछ और होगा जैसे कि स्टीव या एलेक्स, और आपने कोई भी कस्टम करेक्टर लिख रखा होगा ना, तो वही वर्ल्ड उसको शो होगा। तो सिंपल आपको वो जो Beast Martian मतलब जो आपका वर्ल्ड होगा ना, आपको सिंपल उस पर क्लिक कर देना है। एंड जैसे ही गाइस आप उस पर क्लिक करो, जैसा कि आप देख सकते हो लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख सकते हो यहाँ लिखा है बीस्टी ज्वाइन the game. तो इसका मतलब यार ये जो बीस्टी है मतलब ये जो हमारा प्लेयर है इसने इस गेम को ज्वाइन कर लिया। तो गाइस यार इस तरीके से ना आप craftsman के अंदर Multiplayer खेल सकते हो। अब गाइस मैं आप सभी को पहले बता दूं कि ये वाला जो Multiplayer है ना, ये एक तरीके से आप बोल सकते हो कि एक मिड रेंज Multiplayer है, मतलब आप ना आसपास ही इस गेम को खेल सकते हो, क्योंकि दो तरीके के Multiplayer होते हैं, एक होता है ऑफलाइन Multiplayer और जो गाइस दूसरा होता है वो होता है ऑनलाइन Multiplayer. अब जो ऑफलाइन होता है जैसे कि मैंने आप सभी को बता दिया कि उसमें आप ऑफलाइन मतलब आसपास अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ खेल सकते हो। बट अगर आप चाहते हो अपने दोस्तों के साथ, मतलब कोई आपका दोस्त बहुत ज़्यादा दूर रहता है एंड उसके साथ आप खेलना चाहते हो, तो आपको इसमें सर्वर क्रिएट करना पड़ेगा। बट गाइस यार ये वाला भी काफ़ी ज़्यादा औसम है और मैं इसको पता नहीं क्यों मार रहा हूँ, बट कुछ नहीं होता, इसको सबसे पहले खत्म कर देते हैं। तो गाइस यार इस तरीके से ना आप खेल सकते हो craftsman के अंदर Multiplayer. तो I hope आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके से आप craftsman में Multiplayer खेल सकते हो। तो अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी है तो यार इस वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो यार चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर देना। तो बस गाइस यार मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।